धनबाद मंडल कारा के लिए रविवार ब्लैक संडे 246 दिन बाद बजी थी पगली घंटी। पगली घंटी बजने के बाद जेल गेट पर मुस्तैद अधिकारी व पुलिस के जवान। शूटर अमन सिंह की हत्या से जेल प्रशासन सकते में। धनबाद मंडल कारा के लिए रविवार काला दिन साबित हुआ है। मंडल कारा में इस साल पहली बार 2 अप्रैल 2023 को रविवार के दिन आठ बार पगली घंटी बजी थी। कैदियों के दो गुटों में हिंसक झड़प होने पर जेल प्रशासन को पगली घंटी बजानी पड़ी थी। इस घटना के 246 दिन बाद 3 दिसंबर रविवार को जेल में दूसरी बार पगली घंटी बजी। इस बार जेल में बंद शूटर अमन सिंह की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। ये सूचना पूरे शहर में जंगल की आग की तरह फैल गई। सूचना मिलते ही जेल प्रशासन हरकत में आ गया और पगली घंटी बजाई गई। लगातार आधे घंटे तक जेल का सायरन बजता रहा। जिला पुलिस के जवानों को, को भी बुला लिया गया था। इस साल 2 अप्रैल को पहली बार बजी थी पगली घंटी। तारीख 2 अप्रैल 2023, दिन रविवार, समय दोपहर करीब बारह दशमलव तीन शून्य बजे। जेल में बंद विनोद कुमार सिंह और अनवर हटेला अपने कैदी वार्ड से बाहर घूम रहे थे। अनवर ने विनोद को देखकर कुछ कहा, इस पर दोनों में गाली गलौज शुरू हो गई। अनवर के एक दो साथी भी उसके साथ आ गए और विनोद से हाथापाई करने लगे। देखते ही देखते मामला बिगड़ गया। जेल प्रशासन को पगली घंटी बजानी पड़ी। जांच के बाद सिंह मेंशन व गैंगस्टर प्रिंस खान समर्थक चार कैदियों पर एफआईआर दर्ज की गई। नामजद आरोपियों में मेंशन समर्थक बिहार के छपरा मुफस्सिल थाना क्षेत्र निवासी विनोद कुमार सिंह, धनबाद के करकेंद निवासी विक्की डोम और प्रिंस खान समर्थक वासेपुर के कमर मखदूमी रोड निवासी अनवर शमीम उर्फ अनवर हटेला, मोट राजा उर्फ भोमा राजा शामिल थे। कारा अधीक्षक अजय कुमार की लिखित शिकायत पर आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। तीन दिसंबर को बजी दूसरी बार पगली घंटी, ये है मामला। तारीख तीन दिसंबर 2023, दिन रविवार, समय दोपहर तीन बजे। जेल में बंद शूटर अमन सिंह पर दनादन गोलियां चलाकर उसकी हत्या कर दी गई। घटना के वक्त अमन सिंह जेल के अस्पताल में बेड पर लेटा हुआ था। अस्पताल खुले में है और कोई भी उधर आ जा सकता है। अमन सिंह जब तक कुछ समझ पाता, उस पर ताबड़तोड़ गोलियां बरसने लगी। गैंगस्टर अमन को नौ गोलियां मारी गईं। घटनास्थल पर ही उसकी मौत हो गई। घटना के बाद धनबाद सदर थाने में चार अलग अलग एफआईआर दर्ज की गई है। जेलर मुस्तकीम अंसारी के बयान पर दर्ज पहली प्राथमिकी में सुंदर महतो को हत्यारोपी बनाया गया है। उसके खिलाफ एकमत होकर षड्यंत्र के तहत हत्या करने व आर्म्स एक्ट का मुकदमा दर्ज हुआ है।
दूसरी प्राथमिकी जेल में छापेमारी के दौरान बरामद छह मोबाइल फोन को लेकर कार्यपालक दंडाधिकारी अंशु कुमार पांडेय के लिखित आवेदन पर दर्ज की गई है। तीसरी प्राथमिकी जेल के अंदर बंदियों के बीच हिंसक झड़प को लेकर जेल प्रबंधन ने दर्ज कराई है। वहीं चौथी प्राथमिकी जेल से बरामद दो हथियार को लेकर छापेमारी टीम के अधिकारियों की शिकायत पर दर्ज हुई है। क्या होती है पगली घंटी? जेल में किसी तरह की अनहोनी या मारपीट की घटना होने पर जेल में अलर्ट के तौर पर लगातार घंटी बजाई जाती है। जेल मैनुअल के अनुसार ऐसी स्थिति में करीब 50 बार जेल की घंटी बजाकर जेल अधिकारियों और कैदियों को सचेत किया जाता है। घंटी बजे तो क्या करना चाहिए? जेल मैनुअल के अनुसार पगली घंटी बजने का मतलब है बैरक खुल गया है और सभी कैदियों को अपने अपने सेल में चले जाना है। अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो स्थिति को कंट्रोल करने के लिए जेल प्रबंधन को बल प्रयोग करना पड़ता है। मैनुअल के अनुसार पचासा सुबह और शाम दो बार बजाया जाता है। शाम के पचासा का मतलब है जेल की बैरक बंद हो चुकी है।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।